Hello everyone, welcome to the channel eoffice vlog. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे उन इंस्ट्रक्शंस के बारे में जो Finance Department Haryana ने फरवरी महीने में इशू की हैं। Finance Department की फरवरी महीने में सबसे पहली इंस्ट्रक्शन है वो जीएसटी से रिलेटेड है। इसमें Finance Department ने बताया है कि कंस्ट्रक्शन वर्क के ऊपर जो 12 परसेंट से 18 परसेंट का जीएसटी बढ़ाया गया है उसकी कैलकुलेशन कैसे की जानी है। इसमें ये एग्जाम्पल भी दिया है कैलकुलेशन करने के लिए कि 18 परसेंट जी पर कैलकुलेट करके उसकी पेमेंट की जानी है। इसके बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो 2023 के पे डे से रिलेटेड है। जैसे कि इस साल में जुलाई, अक्टूबर और नवंबर के महीने में जो फर्स्ट डेट है उस पर हॉलीडे है, इस वजह से इन मंथ्स के पे डे चेंज किए हैं गवर्नमेंट ने। इसके बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो इकोनॉमी मेजर से रिलेटेड है। ये इंस्ट्रक्शन भी पहले इशू हो चुकी है। जो पोस्ट दो साल से लगातार खाली पड़ी हैं, सरकार ने उन पोस्ट को अबोलिश्ड कर दिया है, वो अब ख़त्म समझी जाएंगी। और ये कंडीशन इन दो केस में लागू नहीं होगी। या तो H P S C, H S S C को रिक्विजिशन भेज रखी है इन पोस्ट की और सभी प्रोपोर्शनल पोस्ट ऐसे की ऐसे रहेंगी। सिर्फ डायरेक्ट रिक्रूटमेंट की वो पोस्ट जिनकी रिक्विजिशन नहीं भेजी गई है और जो दो साल से ज़्यादा टाइम से खाली पड़ी हैं उन पोस्ट को गवर्नमेंट ने ख़त्म कर दिया है। इसके बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो नई पे मैट्रिक्स से रिलेटेड है। ये आपने देखी भी होगी कि जो 2016 में पे कमीशन मिला था उसमें जो पे मैट्रिक्स थी उसमें गवर्नमेंट ने कुछ चेंजेस किए थे। ये फाइव ए, सिक्स ए और टेन ए ये नई लाइंस ऐड की गई थी, इसमें नए लेवल बनाए थे गवर्नमेंट ने। इसके बारे में बाद में क्लैरिफिकेशन भी जारी हुई थी कि ये सिर्फ सब्स्टिट्यूट किया गया है, किसी पोस्ट को जो पे स्केल था किसी पोस्ट का उसको बढ़ाया नहीं गया है। इसके बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो एस ए एस एग्जाम से रिलेटेड है। एस ए एस पार्ट टू का एग्ज़ाम का लेटर आ चुका है, पार्ट वन का एग्ज़ाम भी कभी भी हो सकता है। उसके लिए गवर्नमेंट ने ये रेगुलेशंस बनाई हैं कि किस तरीके से एग्ज़ाम कंडक्ट किया जाना है, कितने पार्ट में एग्ज़ाम होना है, क्वालिफिकेशन वगैरह क्या चाहिए। तो ये नई रेगुलेशन जारी की है सात पेज की, इनको आप डिटेल में पढ़ सकते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो जीपीएफ पर सीलिंग से रिलेटेड है। गवर्नमेंट ने पाँच लाख से ज़्यादा का जीपीएफ कंट्रीब्यूशन करने पर रोक लगा दी है। अब आप एक फाइनेंशियल ईयर में पाँच लाख से ज़्यादा का जीपीएफ नहीं कटवा पाएंगे। इसके बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो डेपुटेशन से रिलेटेड है। ये इंस्ट्रक्शन भी पहले इशू हो चुकी हैं, इसका भी रिमाइंडर जारी किया है। टीचर्स को छोड़कर जो एम्प्लॉय डेपुटेशन पर हैं उसकी इन्फॉर्मेशन मांगी है गवर्नमेंट ने। इसके बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो डिपार्टमेंटल फाइनेंशियल रूल से रिलेटेड है। इसमें Finance Department ने जो फाइनेंशियल रूल्स थे उसमें अमेंडमेंट की है। ये 2023 के हरियाणा अमेंडमेंट रूल्स कहे जाएंगे। इसमें कई डिपार्टमेंट्स में जहां कंस्ट्रक्शन वगैरह काम होता है उनके लिए गवर्नमेंट ने ये रूल अमेंड किए हैं। ये आप देख सकते हैं, इसमें अलग अलग लेवल पर पावर बताई गई हैं, जैसे सब डिविजनल इंजीनियर कितनी लाख तक का काम करवा सकता है।
ऐसे ही हर पोस्ट के हिसाब से कुछ पावर्स फिक्स की गई हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो सैंक्शन पोस्ट में करेक्शन से रिलेटेड है। एचआरएमएस पर जो सैंक्शन पोस्ट फिल की गई हैं उसमें करेक्शन करने के लिए ये गवर्नमेंट ने इंस्ट्रक्शन इशू की हैं। इसमें स्टेप्स भी बताए गए हैं कि ई पोस्ट पर जाकर कैसे उनको ठीक किया जाना है, कैसे उनकी समरी चेक करनी है। ई पोस्ट पर ये जो सैंक्शन स्ट्रेंथ है वो हेडक्वार्टर लेवल पर ही ठीक की जाएगी। इसके साथ गवर्नमेंट ने लिस्ट भी अटैच की है, total sanction post, total field और वैकेंसी, जिन जिन डिपार्टमेंट्स में जहां पर गलती पाई गई है उसको साथ में अटैच किया है Finance Department ने, तो ये आप देख सकते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो नए डिपार्टमेंट जो भी मर्ज किए थे गवर्नमेंट ने उनके बजट से रिलेटेड है। उन डिपार्टमेंट्स के लिए नए बजटरी प्रोविजंस थे जो उसमें रिलैक्सेशन दिया है गवर्नमेंट ने एक साल के लिए, एक फाइनेंशियल ईयर के लिए उसमें नए जो बजट प्रोविज़न ऐड नहीं होंगे, पुराने तरीके से चलते रहेंगे। इसके बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो पीएफआर के रूल में अमेंडमेंट से रिलेटेड है। ये पीएफआर का रूल 19.6 है, पीएफआर वॉल्यूम 1 का। आपको पता भी होगा कि ऑफिस में जो खर्चे होते हैं, कंटिजेंसी के बिल जो हम पास करते हैं, उसमें किस चीज़ के ऊपर कितनी पावर्स होती हैं, कितने रुपए खर्च कर सकते हैं, उसमें अमेंडमेंट की जाएगी गवर्नमेंट के द्वारा। Finance Department ने इस रूल में चेंज करने के लिए प्रपोजल मांगे हैं डिपार्टमेंट से। इन डिपार्टमेंट्स को छोड़कर बाकी सभी डिपार्टमेंट के जो एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरीज हैं, जो एसीएस हैं, उनको ये प्रपोजल भेजनी है कि किस लेवल के अधिकारी के पास क्या पावर होनी चाहिए खर्चा करने के लिए। उसके बाद इस रूल को अमेंड किया जाएगा। तो ये कुछ इंस्ट्रक्शंस थी जो February महीने में Finance Department Haryana ने इश्यू की हैं। इसके अलावा भी अगर आपको किसी और इंस्ट्रक्शन का पता है तो कमेंट करके बताएं या फिर ईमेल करें eoffice vlog at the rate Gmail dot com पर। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।